नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, इंडियन Forces जो लद्दाख के अंदर चाइना के साथ में जूझ रही हैं, अब उनकी पावर और बढ़ने वाली है। उन्हें इंडिजिनस अटैक हेलीकॉप्टर मिलने वाला है, जिसने अपनी क्षमता को हाई एल्टीट्यूड एरिया के अंदर अभी रिसेंट टेस्ट के दौरान दिखाया था। और इससे हमारी एयरबोर्न फ्लीट, जिसके पास A H sixty four E Apache attack helicopter है, और ज़्यादा पावर मिलेगी। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, ऑफिशियल का कहना है कि हमारी आर्मी और एयरफोर्स दोनों को light combat helicopter March month के अंदर मिलेगा और एक एक हेलीकॉप्टर इन दोनों को मिलेगा। इससे पहले कि फॉर्मल ऑर्डर दिया जाए, उससे पहले ही इन्हें हेलीकॉप्टर डिलीवर कर दिया जाएगा। और इसके पीछे कारण ये है कि जो भी नेसेसरी सर्टिफिकेशन इसके लिए चाहिए प्रोडक्शन प्रोग्राम के लिए, वो ऑलरेडी हो चुका है। और दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के चेयरमैन आर माधवन ने बताया था कि अभी जो रिसेंट टेस्ट हुए थे लद्दाख के हाई एल्टीट्यूड एरिया के अंदर, जिसे आर्म्ड Forces ने ही इंडक्ट किया था, तो उसके अंदर हेलीकॉप्टर ने अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया था कि ये अच्छा खासा पेलोड ज़रूरत के हिसाब से लेके जा सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये हेलीकॉप्टर लार्ज क्वांटिटी के अंदर हमारी Forces की ज़रूरत के हिसाब से प्रोड्यूस किया जा सकता है। और साथ ही एरो इंडिया 2021 के अंदर इसे सबसे बड़ी ऑफर के रूप में इंडिया की तरफ से दिखाया जाएगा, ताकि जो पोटेंशियल फॉरेन कस्टमर है वे इसे खरीद सकें और वे इसके अंदर अपनी उत्सुकता दिखा सकें। क्योंकि दोस्तों ऑफिशियल का मानना है कि एलसीएच के अंदर बहुत ही अच्छा एक्सपोर्ट पोटेंशियल है। और अभी तक की जो हम बात करें तो डिफेंस मिनिस्ट्री ऑलरेडी 15 हेलीकॉप्टर के इनिशियल बैच के लिए अप्रूवल दे चुकी है। इनमें से 10 हेलीकॉप्टर एयरफोर्स के लिए और 5 आर्मी के लिए होंगे। और जब इनिशियल प्रोक्योरमेंट हो जाएगी तो उसके बाद में इसकी संख्या को आगे भी बढ़ाया जा सकता है, यानी और ऑर्डर भी दिया जा सकता है। और दोस्तों ये हेलीकॉप्टर बहुत ही खास है क्योंकि इसे स्पेशली डिजाइन किया गया है हमारी रिक्वायरमेंट हाई एल्टीट्यूड एरिया के अंदर देखते हुए। और कारगिल युद्ध के दौरान जो हमने सबक लिया था, उस समय हमें जिस तरह की ज़रूरत महसूस हुई थी उसी तरह से इसे तैयार किया गया है। और दोस्तों ये 5.5 टन क्लास का कॉम्बैट हेलीकॉप्टर पहला ऐसा हेलीकॉप्टर है एचएएल के द्वारा डिज़ाइन और डेवलप किया गया, जिसने फॉरवर्ड बेसिस जो सियाचिन के ऊपर है, जो सैंतालीस मीटर के एल्टीट्यूड के ऊपर है, 500 किलोग्राम लोड के साथ में वहां पर लैंड किया है। और इसके लिए एक प्रोडक्शन फैसिलिटी स्पेशली बनाई गई है बेंगलुरु के अंदर, और अभी वहां पर केवल इंतजार हो रहा है आर्म्ड Forces के अच्छे खासे संख्या में ऑर्डर का। और लास्ट ईयर जो नया प्रोडक्शन हैंगर सेट किया गया था उसके अंदर एक साल के अंदर 30 हेलीकॉप्टर प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। और दोस्तों ये हेलीकॉप्टर बहुत से मिशन को सफलतापूर्वक पार कर चुका है, जिसके अंदर दोस्तों एयर टू एयर मिसाइल को भी फायर करना शामिल है, जो पहली बार किसी इंडिया के डेवलप्ड चॉपर ने अंजाम दिया था। और साथ ही दोस्तों इसे एक 20 एम एम की टरट गन भी दी गई है और 70 एम एम का रॉकेट भी दिया गया है।
और इसके फायरिंग ट्रायल्स भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो ऐसे में दोस्तों इंडिया ने एक बहुत ही अच्छा कॉम्बैट हेलीकॉप्टर बनाया है और इसके ऑर्डर भी मिल चुके हैं और साथ ही इसका बड़ा ऑर्डर भी ज़रूर मिलेगा। और अभी दोस्तों जैसा कि कहा गया है कि एक एक हेलीकॉप्टर March से पहले डिलीवर कर दिया जाएगा, तो ये बहुत बड़ी खबर है हमारी Forces के लिए और हमारे डिफेंस सेक्टर के लिए भी। धन्यवाद, जय हिंद।